के जी एफ का जो चाप्टर डू का जो टीजर लॉंच हुआ है कल रात में जिसको सिर्फ दस मिनिट में कुछ वन मिलियन लाइक्स मिले जाते हैं यह जो टीजर में ने देखा यह परफेक्ट एग्जामपली कि एक टीजर को कैसे होना चाहिए टीजर काम यह होता है कि ओडिय को जाद से लदा हाइप अब किया जा सके इसके लिए टीजर होते है एंड जिसने भी यह तिजर बना है जिसने भी एडिट किया है उन्होंन ने जास камाल का काम किया है क्यूंकि यह जो टीजर है उसमें संजयदत का जो character है अधीरा का जो सबसे बड़ा villain है उसका जो look है वो completely reveal निकिया है audience को सिर्फ उसका backshot दिखाया है तो यह जो decision थी मुझे बहुत पसंद आई क्यूंकि शायद बाद में trailer में जो look होगा संजयदत के character का वो completely reveal करेंगे जिससे और audience हुई की trailer आने के बाद तो यह जो decision था marketing point of view से वो मुझे बहुत पसंद आया इस teaser का फिर इसमें हम लोग जो रवीना तर्णन का जो character है उसका जो walking का जो shot देखते है and teaser का जो सबसे बड़ी highlight है जो उसका dialogue है that powerful people comes from powerful places but नहीं powerful people make places powerful तो यह जो dialogue था one of the best था इसमें कोई पिर इसमें मैं और एक चीज़ आड़ करना चाहूंगा कि जो बहुत सरी सी remix सारी है जो मैं देख रहा हूँ उससे की जो powerful movies है वो सिफ साउस से ही आरी आजकल and Wollywood का तो आप छोड़ी दो and बाद में जो teaser में जो यश की जो full-on action pack entry होती है मैं कोई exaggerate नहीं कर रहा है आप प पूरा sequence था यह कमाल का लगता है देखने में और मैंने मेरा पहले के वीडियो में कहा था कि KGF perfect example कि एक commercial movie को कैसे बना चीए I know बहुत सरे लोग मैंने comments में भी देखा कि कुछ ऐसे बुल रहे है कि यह जो rod वाला sequence था secret का थोड़ा over the top हो गया बट सारी की सारी commercial movies ऐसी होनी commercial movies normally over the top होती है extra masala extra action and बहुत सारा emotion होता है इस movie में इसके लिए जो आप teaser में starting में ending में भी जो shot देखोगे जो Rocky भाई का जो mother का shot है वो and फिर ending का जो teaser है उसमें आप देखोगे that promise will be kept जो उसमें अपने मा से किया होता है कि वो सबसे ताकतवर दुनिया का है सबसे powerful आदमी बन scenes है बड़ जो scene है जहां पर यश्च का जो character है वो गाड़ी में रहता है heroine के साथ है जब bread गरता है और फिर वो पूरे traffic को रोकता है and bread जाके उस मा के हात में देता है यह पूरा जो sequence है यह मुझे just perfect example लगता है कि ए commercial movie को कैसे होना चाहिए full on emotion, full on action and KGF उसका perfect example है anyways guys जो KGF का जो chapter one है उसका में detail में recap review करूँगा तो उसमें हम लोग अच्छे से बात करेंगे हर एक scene पर तो आप मुझे आप बताएगे कि आपका KGF chapter one का कौनसा scene favorite था comment section में and teaser का कौनसा part आपको बहुत पसंद आया वो भी and मैं आप सब से मिलूँगा next video में thank you हुआ हुआ